ओम kartikeya विद्महे विद्महे। दक्षिण भारत में murugan, नॉर्थ इंडिया में kartikeya, गणेश devta के भाई, शिवजी और पार्वती माँ के बेटे। इनके जन्म को लेकर बहुत सारी कहानियाँ लिखी गई हैं। इनमें से हर कहानी इनके जन्म के बारे में कुछ अलग कहती है। kartikeya या मुरुगा को स्कंद भी बुलाया जाता है और स्कंद पुराण इन पर लिखी गई एक किताब है।
बहुत ही स्पेशल vlog में आपका स्वागत है। बहुत ही सुंदर लोकेशन में आ चुके हैं हम, हैं ooty के। यहाँ पहन रहे हैं हम एक मिलिट्री जैकेट और फॉर मी ये एक मिलिट्री थीम्ड मंदिर है। क्यों? murugan का मंदिर है। murugan है कौन?
कहा जाता है कि सदियों पहले, महाभारत और रामायण से पहले, पीढ़ियों तक देवताओं और असुरों के बीच युद्ध होते थे। असुरों में से सबसे शक्तिशाली था Tarkasur, जिसने ठान के रखा था,
मैं ना ही देवताओं को हराऊंगा बल्कि हर एक की मृत्यु की वजह बनूंगा।
Tarkasur को ब्रह्मा जी से वरदान मिला था, जिसकी वजह से उन्हें मारना बहुत मुश्किल था। शक्तिशाली देवताओं की कई कोशिशों के बाद युद्ध में Tarkasur हारे नहीं और लगातार देवताओं को लज्जित करते गए। पर हार मानने से पहले सब devta शिवजी और पार्वती माँ को मिलने कैलाश पर्वत के यहाँ चले आए। ये समस्या सुन के शिवजी और पार्वती माँ ने एक जीव को पैदा किया जिसके 6 अलग चेहरे थे। हर चेहरे से बिजली और रोशनी उत्पन्न हो रही थी। शिवजी ने इस जीव को गंगा माँ के पास भेजा, जहां 6 दिशाओं में ये जीव 6 हिस्सों में बट गया। जब ये 6 हिस्से उनके माता पिता के पास लौटे तो पार्वती माँ को लगा, मैं 6 अलग बच्चों को नहीं बल्कि सिर्फ एक दिव्य बालक को संभालना चाहूंगी। और उन 6 बच्चों को साथ में गले लगा के पार्वती माँ ने kartikeya या murugan को जन्म दिया। और जन्म के कुछ ही दिनों बाद एक बालक के रूप में ही इनकी दिव्य शक्ति और दिव्य माता पिता के आशीर्वाद से ये बालक बहुत ही शक्तिशाली बन गया। देवताओं ने kartikeya को अपना सेनापति माना और युद्ध में kartikeya ने Tarkasur को मृत्यु प्राप्त करवाई। तब से kartikeya युद्ध के devta माने जाते हैं, the god of war.
आज वो दिखाता हूँ murugan है कौन। विकीपीडिया पेज पर अगर आप पढ़ोगे तो लोग कहते हैं Murugan is the god of war and victory, युद्ध के देवता, जीत के देवता। देखो दोस्तों, दो तरह के युद्ध होते हैं और ये मैंने सीखा है लाओ त्ज़ु के टीचिंग से। एक युद्ध बाहरी दुनिया में होता है, जैसे बैटल्स, असली युद्ध, वॉर्स। पर दूसरा और ज़्यादा महत्वपूर्ण युद्ध आपके दिमाग के अंदर होता है, जो आपके माइंड और आपके स्पिरिट के बीच होता है। लोग अक्सर ये मानते हैं कि उनके थॉट्स उनके खुद के होते हैं, पर बहुत सारी स्पिरिचुअल किताबें पढ़ने के बाद मैंने ये सीखा है कि हमारे थॉट्स, हमारे सोच विचार हमारे नहीं होते, हमारे मन के होते हैं। और हमारे और हमारे मन के बीच अंतर लाता है spirituality. ooty का ये एक बहुत ही ज़्यादा प्राचीन मंदिर है, वो प्राचीन वाली फील्स डेफिनेटली फील हो रही है। जैसे ही हम इस हिल के यहाँ आ गए और इस लोकेशन के पास पहुँचने लगे, ग्रीनरी बढ़ती गई, ग्रीनरी के साथ साथ शांति बढ़ती गई। पर यहाँ आके, इस murugan मंदिर में आके मुझे वीरता भी फील हो रही है। सिर्फ बाहरी दुनिया के अगेंस्ट नहीं, पर अपने मन के अगेंस्ट भी जो वीरता चाहिए रहती है ना। मान लो आपके कुछ एडिक्शंस है, मान लो आपके कुछ बुरे ट्रेट्स हैं जिनके बारे में आपको पता है, गुस्सा, सेल्फ डाउट, ग्रीड, लस्ट, उन सब चीज़ों को अगर हराना है तो murugan की पूजा करनी चाहिए।
दोस्तों, कहा जाता है कि kartikeya की पूजा एक ज़माने में देश भर में होती थी, पर शायद इन्वेजन्स की वजह से, शायद बदलते हुए पीढ़ियों की वजह से, या शायद और ही कुछ अनजाने वजह से आज के ज़माने में kartikeya के मंदिर और इनकी प्रार्थना सिर्फ दक्षिण भारत में होती है, खास करके तमिलनाडु में। तमिलनाडु में मैंने बहुत समय बिताया है, अलग अलग murugan के मंदिर के यहाँ भी जा चुका हूँ और यहाँ आने वाले भक्तों की आंखों में मुझे हमेशा एक तरह की अलग वीरता दिखाई देती है।
नमस्कार। I appreciate you being in the vlog. You're from Ooty?
Yeah, we belongs to ooty.
From before?
Before itself, we belongs to ooty.
You know, there's in Sanskrit there is a word called Ishtadev.
Ishtadaivam.
Yeah,
Which is our Ishtadaivam called Muruga.
which means your personal god for both of you.
Yeah, personal God. Yeah, both of you.
I want to ask you as two men, why is he your Ishtadev? Like, what do you get from him
Practically, I would like to say something. Of course, for 20 years before, I was very tragedy position.
in your life?
Yeah, personal life, I get to very tragedy. So I came immediately, nothing, I cannot do any work, of course.
Even mentally I disturbed itself. After that, I came to one function. That means Panguni Uttara Puja, and joined with him, and I prayed. I put a prayer to him. After that, now I am very strengthily, I strongly believe I got many, many things through his everything.
If you don't mind me asking, and feel free not to answer, what was the tragedy then?
Financially, physically, mentally, That time very hectic situation in my life.
Okay. So what was your conversation with him was what?
Just I put a prayer to him.
You said, please sort it out.
So please, sir, save me from this kind of tragedy. I cannot hold on that.
Thank you, sir. I really appreciate it.
So wish you all the best.
Thank you.
Have a peace of mind.
Thank you. Yes, thank you. God bless you both. Thank you.
बहुत सारे तमिल लोगों के इष्ट देव, उनके मुख्य देव मुरुगा होते हैं। और कहा जाता है कि जो आपके इष्ट देव होते हैं, आपके सबसे प्रिय देव, उनका व्यक्तित्व, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी शक्तियाँ धीरे धीरे आपको प्राप्त होने लगती हैं। शायद इसलिए भारत की अनगिनत योद्धाओं के संस्कृति में एक महान संस्कृति थी चोला राजवंश की संस्कृति, जिन्होंने तमिलनाडु के कल्चर को, भारतीय संस्कृति को पूरे साउथ ईस्ट एशिया तक पहुंचाया। उनके सामने महान समुंदर देख के चोला योद्धा डरे नहीं, बल्कि शायद यही सोचा कि समुंदर को भी हम जीत लेंगे, समुंदर के उस पार के राज्यों को भी भारत माता का हिस्सा बनाएंगे। 1500 सालों तक महान चोला योद्धा और चोला राजाओं ने दक्षिण भारत और एशिया के कई हिस्सों पर राज किया और murugan संस्कृति हर जगह फैलाई। ये होती है एक स्थिर योद्धा की निशानी, देवताओं के सेनापति के चेले की निशानी।
Murugan temple में प्रार्थना करने के बाद हम यहाँ आ गए। यहाँ भी शिव जी का कोई भी मंदिर होता है, kartikeya का कोई भी मंदिर होता है, वहाँ पास में गणपति जी की मूर्ति आपको दिखाई देगी और पार्वती माँ की मूर्ति दिखाई देगी। और हाल ही में मैं ईशा फाउंडेशन के यहाँ गया था, जहाँ मुझे समझाया गया कि सदगुरु कहते हैं कि अगर आपको स्पिरिचुअल ग्रोथ चाहिए तो आदि योगी शिवा, डिवाइन मैस्कुलिन की पूजा कीजिए। और अगर आपके कोई भी मटेरियल डिज़ायर्स है फ्रॉम मटेरियल लाइफ, पैसा, शोहरत, प्यार, वो भी एक मटेरियल डिज़ायर होता है, तो फिर माता की पूजा करनी चाहिए। murugan से मैंने बस यही मांगा कि मेरी स्पिरिचुअल जर्नी पर मुझे मदद कीजिए।
मुझे और दूर लेके जाइए स्पिरिचुअली, ताकि मेरी इनर स्ट्रेंथ, मेरी जो अंदर की ताकत है वो बढ़े, distance between thoughts and perception और भी बढ़े। और पार्वती जी से यही प्रार्थना करी कि उसी ताकत पाने के लिए जो मेरे मटेरियल डिज़ायर्स हैं, जो मेरे दिल के ख्वाहिशें हैं मेरे खुद के ज़िंदगी के लिए, वो जल्दी पूरी हो जाए। पर प्रेजेंट में रहना भी ज़रूरी होता है। देखो यार, जन्नत में पहुंच गए, यहाँ आकर काम करना, यहाँ आकर फिल्म मेकिंग करना, आपके लिए vlogs banana, this is also big blessing. ऐसे कॉन्वर्सेशंस रजस और मैं पहले करते थे कि एक दिन when things are going better हम ऐसे ट्रैवल शोज करेंगे।
हम्म। एक्सप्लोर करेंगे अलग अलग कोने सिटीज़ के, मेन स्ट्रीम सिटीज़ के।
क्या क्या फील हो रहा है इस मंदिर में?
जैसे आपने कहा कि वॉर और विक्ट्री के भगवान है, तो बहुत स्टेडी फील हो रहा है जो मैं करने जा रहा हूँ लाइफ में, उसके लिए भी, any venture it is.
Self confidence,
हाँ, कॉन्फिडेंस बहुत आ जाता है, प्रिपेयर्डनेस आता है वॉर के पहले जैसा होता है वैसे।
मुझे भी कॉन्फिडेंस बहुत फील हो रहा है। पीछे शिवलिंग है एक। मैं ये मानता हूँ कि अगर आप माता की प्रार्थना करोगे मटीरियलिस्टिक गोल्स हासिल होंगे, शिवलिंग की पूजा करोगे आपके स्पिरिचुअल गोल्स हासिल होंगे। और मेरे लिए एक बहुत बड़ा स्पिरिचुअल गोल है एडेड क्रिएटिविटी, जो मेरे अनुसार shiv ji की वजह से मिलती है, शिवलिंग की एनर्जी की वजह से मिलती है। इस मंदिर में आकर ना पावर फील हो रहा है कि कर देंगे, warrior मेंटालिटी फील हो रही है बहुत ज़्यादा। सिर्फ इसलिए नहीं कि murugan warrior devta माने जाते हैं, not just because he is the god of war, पर murugan, shiv ji, माता, गणपति, ये चार ना मिलकर आपको वो पूरी, जैसे कहते हैं ना, सैमुराई मेंटालिटी, warrior मेंटालिटी, स्थिर warrior, वो वाली फीलिंग आ रही है।
मेरे लिए इस kartikeya का महत्व है ये। लोग इनकी प्रार्थना क्यों करते हैं? क्योंकि ज़िंदगी का सबसे बड़ा युद्ध रणभूमि में नहीं होता, बल्कि हमारे मन के अंदर होता है। जब हम हमारी 5 सेंसेस को चैतन्य शक्ति यानी कि भगवान की भक्ति के साथ मिला दें, शुद्ध भक्ति के साथ मिलाए, तब आप kartikeya के समान ताकतवर बन सकते हो। कहा जाता है कि Tarkasur को हराने के बाद शिवजी और पार्वती माँ ने murugan को ये बोला कि उनके जन्म का कर्तव्य है देवताओं की रक्षा करना, दुनिया की रक्षा करना और उनके भक्तों की रक्षा करना, ताकि kartikeya खुद इस संसार के लिए एक संयम योद्धा के उदाहरण बन जाए। मेरे लिए kartikeya का मतलब है ये।
एक ऐसे योद्धा जिनमें दुनिया भर की शक्ति है, पर उस शक्ति को नियंत्रित करना, उसे कंट्रोल में रखना, उसकी भी क्षमता, उसकी भी कैपेबिलिटी इनके दिल में होती है। kartikeya का मुख्य हथियार है वेल या स्कंद, जो इन्हें इनकी माँ माँ पार्वती ने दिया था। पार्वती माँ खुद शक्ति मानी जाती है, the goddess of power, और उनकी सारी शक्ति और ताकत उनके इस बेटे के हथियार में पाई जाती है। kartikeya को षडानन भी बुलाया जाता है, यानी कि वो जिनके 6 सिर हों, क्योंकि इनके पिता shiv ji का एक और नाम है पांचानन, वो जिनके 5 सर हों। 5 सर का महत्व है 5 एलिमेंट: अग्नि या तेजस, पानी या जल, हवा या वायु, धरती या पृथ्वी और आकाश। कुछ लोग इन 5 तत्वों को हमारी 5 सेंसेस के समान मानते हैं। जब हम हमारी 5 सेंसेस को चैतन्य शक्ति यानी कि भगवान की भक्ति के साथ मिला दें, शुद्ध भक्ति के साथ मिलाए, तो कहा जाता है कि गुरु तत्व का जन्म होता है, kartikeya का जन्म होता है, यानी कि सबसे मुख्य शक्तिशाली शक्ति का जन्म होता है। ऐसी ताकत जो स्वयं देवताओं के सेनापति समान होती है। चाहे ही आपके ज़िंदगी में कितने ही कठिनाइयाँ आए, चाहे ही कितनी मुसीबतें आएं, ये याद रखिए कि देवताओं को सताने वाले मुसीबत भी इस संयम योद्धा kartikeya की वजह से मिट जाती है। अपने दिल में हमेशा वीरता बनाए रखो और अपने मन को ध्यान की वजह से, meditation की वजह से स्थिर बनाए रखो। आप किसी भी मुसीबत का सामना आसानी से कर पाओगे। यह है भगवान murugan की सबसे बड़ी सीख, एक स्थिर योद्धा बनो। ओम kartikeya विद्महे।